सतगुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. करूँ नित नित तेरा ध्यान, यही है प्रार्थना मेरी। मिले भक्ति का मुझको दान, यही है प्रार्थना मेरी। हर पल सतगुरु निरंकार दातार के चरणों में यही हम सबकी अरदास है। सच्चे पातशाह, हम हर पल आप जी का ध्यान करें, हर पल आप जी का सिमरन करते रहें और आप जी का एहसास हमेशा हमारे मन में बना रहे। ऐसे ही दासी एक महात्मा की अरदास के प्रभाव पर ही विचार रखने जा रही है। विचारों का टॉपिक भी है अरदास का प्रभाव। आप जी ये विचार प्रवान करना, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करना। साध संगत जी कहते हैं, निरंकार प्रभु परमात्मा सभी की प्रार्थना सुनता है और पूरी करता है। प्रार्थना करना एक गुरसिख का अधिकार है, लेकिन दूसरे के लिए की गई प्रार्थना परमात्मा बहुत जल्दी पूरी करता है। संसार भर में बसने वाले लोग अपने अपने तरीके से परमात्मा के सामने अपनी प्रार्थना रखते हैं, अपनी गलतियों के लिए माफ़ी मांगते हैं और ईश्वर से सुखों की कामना करते हैं। कुछ साल पहले की बात है, एक महात्मा अपने विचारों द्वारा बता रहे थे। कहते हैं, कुछ साल पहले दास चंडीगढ़ से तकरीबन सत्तर किलोमीटर दूर नारायणगढ़ में बैंक में जॉब करता था। वहाँ लंच टाइम में डेली ही चर्चा का मूल विषय यही होता था कि बाहर से आने वालों का अपने गृह नगरों में ट्रांसफ़र कब होगा, यानी कि जहाँ पर वो रहते हैं, जिस शहर में वो रहते हैं, वहाँ पर ट्रांसफ़र कब होगा और कब वे खुशी-खुशी से अपने घरों को जाएंगे। जब दास के बारे में चर्चा होती तो हमारे मैनेजर साहब कहते, इनको तो इनके बाबा जी का फ़ोन आ जाएगा और इनकी ट्रांसफ़र हो जाएगी। दास ने उनसे कहा कि हम तो अरदास ही करते हैं और हमारे काम सहज में ही हो जाते हैं। उन दिनों दास की बेटी की भी पोस्टिंग दिल्ली में थी। कुछ समय बाद दास का ट्रांसफ़र सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज की बख्शिश से चंडीगढ़ हो गया और इसके कुछ दिनों बाद ही बेटी का ट्रांसफ़र भी चंडीगढ़ हो गया। एक दिन नारायणगढ़ से उन मैनेजर महोदय का फ़ोन आया कि त्रिखा जी, आपकी तो बहुत बड़ी सिफारिश है कि आपने अपना और अपनी बेटी दोनों का ट्रांसफ़र चंडीगढ़ करवा लिया है। दास ने विनम्रता पूर्वक कहा कि भाई साहब जी, हम तो अरदास ही करते हैं और हमारे सभी काम सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज की कृपा से सहज में ही हो जाते हैं। वो नहीं माने और कहने लगे कि ज़रूर आपकी बहुत बड़ी सिफारिश है। फिर उन्होंने कहा कि उनका बेटा भी अमृतसर में सेवारत है, जिनको कहकर आपने अपनी बेटी का ट्रांसफ़र करवाया है, उन्हीं को कहकर उनके बेटे की भी ट्रांसफ़र करवा दो। मैंने फिर कहा कि मुझे उस डिपार्टमेंट में कोई नहीं जानता और बेटी का ट्रांसफ़र तो अरदास करने से ही हुआ है। उन्होंने कहा कि ऐसी बात है तो आप हमारे लिए भी अरदास कर दो। दास ने कहा कि अरदास तो मैं अभी कर देता हूँ। फिर दास ने सतगुरु बाबा जी के चरणों का ध्यान करके उसके लिए अरदास की कि आप सब कुछ कर सकते हो और करना तो आपने ही है, बख्शिश करो, इनके बेटे का भी ट्रांसफ़र हो जाए। लगभग दो महीने बाद उनका बेटा अमृतसर से ट्रांसफ़र होकर चंडीगढ़ आ गया। पता चला कि किसी कारणवश अमृतसर वाला ऑफिस बंद करके वहां के सारे स्टाफ को चंडीगढ़ भेज दिया गया है। इस प्रकार इस दयालु प्रभु ने साधन बनाया और उनके बेटे का ट्रांसफ़र हो गया। दास सोचने लगा कि कैसे दातार दूसरे के बारे में की गई अरदास फौरन पूरी कर देता है। यह क्वेश्चन किसी चमत्कारिक घटना का नहीं है, बल्कि प्रभु के दयालुता का है। इस दयालु सतगुरु दातार के आगे समर्पित भाव से की गई हर अरदास प्रार्थना परवान होती है। प्रार्थना का यह रूप कितना प्रभावशाली है कि अक्सर सतगुरु बाबा जी भी अपने विचारों के अंत में सभी के लिए, सभी के कल्याण के लिए यही कहते थे कि अंत में दास अरदास करेगा कि सभी को सुख और सामर्थ्य प्राप्त हो, सभी सुखी हों। अरदास है करदे हाँ झोली सब दी भर दे, इंसान कुल दुनिया दे दाता सब नूं सुखी कर दे। और सच्चे पातशाह।
Satguru mata Sudiksha ji महाराज, आप जी के चरणों में यही अरदास है कि सभी का विश्वास बना रहे। गुरसिख अंदर बाहर से एक होता है, वह तन मन धन से गुरु के प्रति समर्पित रहता है। इंसान के कर्म ही दुनिया में सबसे टिकाऊ हैं। कर्म इंसान की शक्ल और पता पहचान लेते हैं, ये कभी पीछा नहीं छोड़ते। यदि इंसान कर्म फल से मुक्ति पाना चाहता है तो उसे अपने अच्छे बुरे कर्मों को सतगुरु को समर्पित करके सत्य को जीवन का आधार बनाना होगा। यह सत्य निरंकार प्रभु राजी है तो सरताज बना देता है। यदि हम सत्य आचरण से चूक गए तो यह दुनिया मोहताज बना देती है। सतगुरु की रहमत हर जगह होती है। जो मानव सतगुरु के चरण स्पर्श करता है उसकी उम्र, यश और सहन शक्ति बढ़ती है। सतगुरु की सेवा से, मानवता की सेवा से और परोपकार से कोई व्यक्ति गरीब नहीं होता। अगर जीवन में खोजना है तो महापुरुषों की संगत खोजो, मौत तो वैसे भी एक दिन खोज ही लेगी। आध्यात्मिकता में सत्य आचरण और उज्जवल चरित्र ही सब कुछ है। दुनिया में तो हर व्यक्ति केवल खुशियों की इंतजार करता रहता है। गुरमत में विविधता के बावजूद भी एक दूसरे के अस्तित्व को स्वीकार किया जाता है। जीवन का लक्ष्य मेलजोल और अनेकता में एकता कायम करना है। शांतिपूर्ण सह अस्तित्व का मूलभूत सिद्धांत भी यही है। दुनिया की कोई भी प्रॉब्लम ब्रह्म ज्ञान से सुलझाई जा सकती है। इसलिए जो मानव सतगुरु के पद चिन्हों पर चलते हैं वे मानवता के सबसे ऊंचे शिखर पर पहुंचते हैं। जो मानव मानवीय मूल्यों से परिपूर्ण है वह रक्तपात नहीं रक्तदान करेगा। इसी प्रकार तत्ववेत्ता ब्रह्मज्ञानी संत का दर्शन और उनका अनुगमन अनगिनत धार्मिक किताबें पढ़ने से बेहतर है। भक्ति में शर्तों की जरूरत नहीं होती, इसमें तो गुरसिख और सतगुरु का रोल होता है। सतगुरु समझाए और गुरसिख निभा सके। गुरसिख होने का मतलब यह नहीं कि उसके जीवन में उतार चढ़ाव नहीं आएंगे, बल्कि जब उतार चढ़ाव आए तो उनका दृढ़ता से मुकाबला कर सके। इसलिए गुरसिख के पास शक्ति होते हुए भी वह सहनशीलता से परिपूर्ण होता है। गुरसिक्खी में हर समस्या का समाधान है। गुरसिख का आचरण इतना ऊंचा होता है कि जहां भी वह जाएगा वहां एक चलता फिरता धर्म स्थल बन जाएगा। इसी प्रकार सतगुरु और गुरसिख का रिश्ता इतना गहरा होता है कि वे कभी अपनेपन का शोर नहीं मचाते। किसी से बदला लेने का आनंद दो चार दिन रहेगा, लेकिन माफ कर देने का आनंद जीवन भर रहेगा। जो लोग मन को सत्य आचरण में नहीं ढालते, मन उनके लिए विपरीत दिशा में काम करना शुरू कर देता है।
जीवन में श्वास और विश्वास की एक समान जरूरत है। श्वास खत्म होते ही जिंदगी खत्म और विश्वास खत्म होते ही आध्यात्मिक और मानवीय संबंध खत्म हो जाते हैं। वह हर चीज बुरी है जो मानव की चेतना और आध्यात्मिक जागृति में रुकावट डालती है। इसलिए सफलता पाने का सबसे सही रास्ता उन सलाहों पर चलना है जो हम दूसरों को देते हैं। चिंता मानवता के रास्ते से भटका देती है, जबकि प्रभु चिंतन भटके हुओं को सही रास्ते पर ला देता है। मानव जीवन बना ही बदलाव से है। इसमें कुछ बदलाव तो आपको सफलता दिलाएंगे और कुछ बदलाव सफल होने के गुण सिखाएंगे। धन दौलत सफलता नहीं, इनका सदुपयोग सफलता दिलाएगा। जिंदगी को समझने के लिए सत्य को धारण करना है और जिंदगी जीने के लिए सत्य आचरण करना है। सतगुरु की कृपा और आशीष से गुरसिख का आचरण गुरमत के सिद्धांतों के अनुसार होगा। इससे उसकी सांसारिक यात्रा भी अच्छी होती है और व्यवहारिक जीवन भी अच्छा होता है। प्यार करें, सत्कार करें हम, ऐसी रहमत कर दाता। अपना सुखी संसार करें हम, ऐसी रहमत कर दाता। तेरी पूजा, तेरी भक्ति और तेरा ही ध्यान धरें, तुझ पे ही विश्वास करें हम, ऐसी रहमत कर दाता। तेरा ही आधार लें हम, ऐसी रहमत कर दाता। सतगुरु सच्चे पातशाह, जिस तरह आप जी ने ये ब्रह्म ज्ञान दिया है और हमें ये विश्वास दिया है, इसी तरह हम विश्वास करते चले जाएं, अपनी भक्ति को हम दृढ़ बनाते चले जाएं। भक्ति को मजबूती अगर मिलती है तो वो विश्वास से मिलती है। जिनका विश्वास पूरा होता है, कहते हैं कि फिर उन्हें और कुछ मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ती। भगवान उनके मन में हर पल विराजमान है। विश्वास ही भगवान है, भगवान ही विश्वास है। इसलिए हम विश्वास करते चले जाएं और सतगुरु की जो भी हमें शिक्षाएं समय समय पर मिलती हैं, इन शिक्षाओं को जीवन में धारण करते चले जाएं। ਬੋਲਾਂ ਦੇ ਨਕਸ਼ਿਆਂ ਤੇ ਅਮਲਾਂ ਦਾ ਰੰਗ ਭਰ ਦੇ, जीवन गुजारा तेरे संतां तो डरदे डरदे। हे सच्चे पातशाह, जो भी ये बोल बोले जा रहे हैं, जो भी ये संतों महापुरुषों के वचन सुने जा रहे हैं, इन पर हम अमल भी करें और संतों महापुरुषों का आदर सत्कार भी करते चले जाएं। और सभी के लिए दासी सतगुरु माता जी के चरणों में यही अरदास करती है, सच्चे पातशाह सभी को सद्बुद्धि देना, सद्विचार देना, सद्मार्ग देना, सद्व्यवहार देना, सभी के ऊपर अपना मेहर भरा हाथ रखना, मेहर भरी नजर रखना, सभी के भले की कामना करते हुए दासी सिमरन करवाएगी। सभी ने मिलकर सिमरन में साथ देना है।
तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरुबचन अवतार की जय। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.